दुनिया की मश्रूर टेग कंपनी एपल ने आईपैड प्रो लॉंच कर दिया रहे कंपनी ने नियू यॉर्क के ब्रुकलिन में आयो जिद इवेंट में अपने नए आईपैड प्रो से परदा उठाया आईपैड प्रो का 2018 मोडल 11 इंच और 12.9 इंच के दो स्क्रीन साइज में पेश किया गया है नए आईपैड प्रो में 11 इंच और 12.9 इंच के LCD प्रोमोशन लिक्विड रेटिनर डिस्पले होंगे पिक्सल मासकिंग टेकनलोजी से लेस होने की वज़ा से इसमें आपको आईपोन XR की जलक देखने को मिलेगी यह आईपैड 64GB, 256GB, 512GB और 1TB स्टोरेज वेरियंट में उपलब्द होंगे आस बात यह है कि यह दुनिया का पहला iOS डिवाइस है जो USB Type-C कनेक्टर पोर्ट को सपोर्ट करता है नए एपल आईपैड प्रो में कमपनी के लेटिस्ट इन हाउस एपल A12X Bionic 7NM प्रोसेसर का इस्तिमाल किया गया है इसमें True Tone LED Flash के साथ 12 Megapixel का Rare Camera सेंसर दिया गया है इसके जरीए यूजर्स 4K वीडियो भी रिकॉर्ड कर पाएंगे कमपनी ने आईपैड में 10 घंटे की बैटरी लाइफ का दावा किया है कमपनी ने बताया कि यह अब तक के सबसी पतले आईपैड है दोनों आईपैड प्रो की मौटाई मातर 5.9 mm है यह पुराने मौडल के करीब 25 परसेंट जादा हलका है आईपोन X की तरह कमपनी ने आईपैड से भी Home बटन हटा लिया है यह जेस्चर कंट्रोल सपोर्ट करता है नए आईपैड में Apple Face ID पीचर भी दिया गया है यह जो करना दो एक जाईपैड लूँ करता है